हलो फ्रेंट आज हमने हरे मुंगी सबजी बनाए जो कि काफी टेस्टी और बहुत अच्छी सबजी बनी है सात में बहुत ही हेल्दी और फायदे मन यह बहुत है जो डाइट कॉंसें से उनके लिए तो बहुत ही अच्छी यह सबजी है तो जो लोग नए आए हैं प्लीज फ्रेंट हमारे चनल को लाइक, सेर, सब्सक्राइब जरूर कीजिए वेल आइकोन दबा दीजिए जिससे मेरे आने वाली वीडियो की नौटिफिकेशन मिल सके तो ये पूरी इसकी पूरी वीडियो आप फूर्ड एर क्राफ्ट विथ चैनल पर आप देख सकते हैं, बहुत ही टेस्टी और काफी अच्छी सब्जी बनकर रेडि हो गई आज हम बनाने वाले हैं मूंग की सब्जी जो की ये मूंग को हमने ओवरनाइट बिगो दी थी, बिगोने के बाद इसकी पूरी पानी को निकाल करके एक गिले कपड़े से ऐसा ही बान के टांग दी थी तो ये हलका सा देख सकते अंकुरी थो गया है, इसमें और यहां पर हमने दो बड़े चमच चना दाल ली हूँ चना दाल को भी हमने पानी में दो से तीन घंटे बिगो दी थी, जिससे कि ये चना दाल भी काफी अच्छा सा भीग चुका है, सौप्ट हो चुका है तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं बनाना, यहां पर हमने कुछ मसाले ली हूँ, जो कि बनाओंगी बहुत ही टेस्टी और काफी अच्छी बनाने वाली हूँ ये सबजी तो इसकी पूरी वीडियो जरूर फॉलो कीजिएगा फ्रेंड, तो हमने यार चोटा सा कुकर लिया है, कुकर में कुकिंग ओयल, यह सारा कुछ हम कुकर में ही बना लेंगे, बहुत अच्छा बनता है, तो ओयल जो है अच्छा घरम हो चुका, अब मैं डालेंगी इसमें ए एक दालचीनी के टुकड़े, छोटा टुकड़ा, और हमने यहां पे कुछ मसाले ली हूँ, जिसमें कि यह हमने जीरा लिया है, छोटी चमच से आधी चोटी चमच, और यह वन पींच, मेथी के दाने, इन सब को इसमें डाल दूँगी, अच्छे से क्रैकल करने देंगे, जैसे यह क्रैकल हो जाएगा, अब फटा फट इसमें डालेंगे, हरी मिर्च, प्याद को उमने इस तरह से बाड़ी काट करके लिए प्याद डाल दूँगी, साथ में हमने कड़ी पत्ते, कुछ कड़ी पत्ते लिए हूँ, इसे डाल दूँगी, इसे डाल कर दो मिनट के लिए अच्छे से प्याद को भून लूँगी, हल्का गोर्डें ब्राउन होने तब प्याद को हमें भून लेना है, तो भून के रेडी कर लेते हैं, प्याज काफी अच्छा सा भून गया है, देख सकते, बहुत भड़ासा प्याज जो है भून गया अब इससे ज्यादा आमें प्याज को नहीं बुनना, बहुत अच्छी खुश्बू आ गई, प्याज बुन गया बढ़िया सा, अब मैं इसमें डालूंगी कुछ मसाले, यहाँ पे हमने आधी छोटी चमच, धनिया पाउडर ली हूँ, इसे डाल दूंगी, यह लाल मिर्च प आधी छोटी चमच, हल्दी पाउडर लिया है हमने, यह कस्मीरी लाल मिर्च पाउडर ली हूँ, जिससे की सबजी में बहुत अच्छा कलर आता है, नमक, और यह हमने गरम मसाला ली हूँ, आधी छोटी चमच, गरम मसाला, इससी समय इसे भी डाल दूंगी, अब डालूंगी इसमें अद्रक लसुन का पेस्ट, सारा कुछ डालने के बाद, अब थोड़ा सा पानी आट करूंगी, जिससे मसाला जो है जले नहीं, बस इसे एक मिनट और इसी तरह से हमें इन मसालों को अच्छे से भूल लेना है, इसना भूलना है फ्रेम की इसमें, ऑइल थोड़ा सा सेपरेट होने लगे, और मसाले भूलने की खुशबू थोड़ी सी आने लगे, तो इसे भूलने में एक से दो मिनट का टाइम लगेगा, तो भूल के इसे रेडी कर लेते हैं, ये मसाला काफी अच्छा सा भूल गया, बहुत बढ़िया कलर भी आ गया है, बहुत अच्छे से मसाला भूल कर रेडी हो गया, अब मैं डालूँगी इसमें एक टमाटर, जिसको की मैंने इस तरह से एकदम ही बारिक चॉप कर ली हूँ, इसे डाल दूँगी, बारिक चॉप करने से क्या होता है फ्रेंड की ये फटा-फट अच्छे से मैस हो जाता है, और पक जाता है, तो ये सब जहें बहुत जरूरी चीज है, ग्रेवी बनाने में बहुत जरूरी होता है ये सब, तो देख सकते हैं कि टमाटर भी अच्छे से मिक्स अप हो गया, बस एक मिनट इसी तरह से घून लूँगी, सारा प्रोसेस लो टू मीडियो फ्लेम में ही में क्या होता है, आपको कलर तो दिख जाएगा, लेकिन जो पूरा आपको मसाले भूनने का प्रोसेस है, या सब्यों को भूनने का प्रोसेस है, वो नहीं हो पाता, ये चीज घ्लान में रखना बहुत जरूरी है, टमाटर भून चुका है, और मैं डालोंगी इसमें ये चन चने डाल को इसमें डाल दूँगे, चना डाल डालने के पाद इसी समय डाल दूँगी मूग को भी, ये जो उमने मूग को लिया है, इसे भी डाल दूँगी, ये बहुत अच्छी सबजी बनती है, फ्रेंट साथ में हेल्दी भी है, और आप देख सकते हैं, कि हमने यहां पर बहुत कम मसाला भी यूज किया हुआ है, बहुत कम मसालों का यूज किया हुआ हमने, बस इसे इन मसालों के साथ मिक्स करना है, तो ये मिक्स हो गया, और मैं इसमें डालूँगी पानी, बहुत ही बढ़ी है, और काफी अच्छी कुस्बू आ रही है, अब पानी डाल देंगे, पानी बस अभी आप देखिए, मैं लेबल तक ही डालूंगी, इससे ज़्यादा पानी अभी नहीं डालेंगे, तो इन सब को देखिए, अच्छे से ध्यान थोड़ा देना पड़ेगा, अभी जो है, एकदमी सबजी की लेबल में ही पानी हमने डाला अब मैं कुकर की लिड को लगा दूँगी, और इससे दो विसिल आने के बाद गैस को कर दूँगी बंद, और बंद करके जब यह थंडा हो जाएगा, उसके बाद फिर आपसे मिलती हूँ, तो अभी गैस की फ्लेम चो है हमारा लो टु मीडियम फ्लेम है, लो टु मीडियम पमीड लगने दीजे दो बंद करने के भाद यह कोmm कर देंगे दो यह तो यह से हो थंडा हो चुका है, बहुत ही बढ़िया और काफी अच्छा सा देख सकते कि यह पग गया है बहुत बढ़िया लग रहा है ना देखने में काफी टेस्टी और बहुत यमी सा यह बनकर रेडी हो गया देखे इसे हम ज्यादा मैस नहीं करेंगे बस हलके हाथों ही मैस करेंगे कितनी अच्छी यह सबजी बनकर रेडी हो गई है तो अब इसे प्लेटिंग करेंगे करते हैं बहुत अच्छा अगर आपको इसे ग्रेवी चाहिए तो अब भी आप थोड़ा सा गरम पानी करके आपको जितनी ग्रेवी चाहिए उस ही साफ से आप इसे तयार कर लीजे लेकिन ये परफेक्ट है मैं इसे रोटी के साथ खाने वाली हूं बहुत ही बढ़िया और काफी टेस्टी लग रहा ना ये तो इसी तरह से आप भी ट्राइ कीजिए और हमें अपना फीडबेक कमेंट जरूर दीजे काफी टेस्टी लग रहा है इसमें जो ये मिर्ची है इसे निकाल दूंगी साइड में बहुत ही अच्छी और टेस्टी सब्जी लगड़ी है खाने में उतना ही और देखने में भी बहुत ही टेस्टी और काफी अच्छी सब्जी बनकर रेडी हो गई आप इसे पूरी चपाती चावल के साथ इंज्जॉय कर सकते हैं अगर चावल के साथ खाना है तो थोड़ी ग्रेवी तो चाहिए अगर रोटी के साथ खाना पसंद करते हैं तो ये अब भी एकदम पर्फेक्ट बनकर रेडी हो गई काफी अच्छा अच्छी लग रही है न अब इस पे थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल दूँगी ऐसे तो इसमें धनिया पत्ता अच्छा ठीक है अच्छा लगता है लेकिन बहुत लोग नहीं डालना पसंद करते हैं अगर आपको अच्छी लगती है तो डालिए नहीं तो आप इसे इसकेट कर सकते हैं तो काफी टेस्टी यह सब्जी बनकर रेडी हो गई ना अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज प्लीज दिल से एक लाइक और अच्छी सी एक कमेंट जरूर कर दीजिए हमारे इस रेसिपी पे बहुत ही बढ़िया और काफी अच्छी यह सब्जी बन गई है तो जो लोग नए आए हैं प्लीज हमारे चनल को लाइक सेर सब्सक्राइब कर दीजिए बेल आइकों दबा दीजिए जिससे मेरे आने वाले वीडियो की नॉटिफिकेशन आपको मिल सके तो काफी टेस्टी यमी सी यह सब्जी बन गई है तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू यह सब्सक्राइब डिससे में राव टेस्टी यह सुर्ण है तो मिल सका दिच भीजिए जे शवागों तो की इना भीजिए यह सब्सक्राइब कर दिए एक सेर से कुण जा मिल सक्षण में अन्नुच